नमस्कार साथियों, जिस घड़ी का बेसब्री से इंतजार था वो घड़ी वो पल आ चुका है और 3 फरवरी 2023 को अभी जो है हाईकोर्ट की वेबसाइट पे एक नया नोटिफिकेशन आया है RJS की नई वैकेंसी का। तो 2023 में 57 पोस्ट के लिए ये नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है, जिसमें पोस्ट को बाइफर्केट किया गया है और हाईकोर्ट ने यहाँ पर जो है अलग-अलग तरीके से, मतलब यहाँ पर अलग-अलग कैटेगरी वाइज जो है इस पोस्ट को बताया है। अब कुछ लोग ये सोचकर निराश हो रहे हैं, कुछ स्टूडेंट्स जो है जो आ, मेरे पास में कॉल आ रहे हैं, फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं कि सर ये 57 पोस्ट ही है क्या? तो देखिए, निराश होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपको इसमें ये समझना होगा कि 2023 यानी कि इस साल के लिए जो नोटिफिकेशन है उसमें 57 पोस्ट है, लेकिन जो लास्ट ईयर का जो था 2022 का उसमें 83 पोस्ट थी। तो टोटल मिला के ये जो वैकेंसीज है वो वैकेंसीज 140 पोस्ट के लिए है। यहाँ पर देखिए, ये लास्ट ईयर का जो नोटिफिकेशन है वो लास्ट ईयर का नोटिफिकेशन है, जिसके अंतर्गत देखिए 2000, ये जो नोटिफिकेशन था ये 83 पोस्ट के लिए था, 83 वैकेंसीज थी, जिसमें जनरल के लिए जो है, जिसमें देखिए जनरल कैटेगरीज के लिए 32 पोस्ट थी, एससी के लिए 13, एसटी के लिए 9, ओबीसी के लिए 17, ईडब्ल्यूएस के लिए 8 और एमबीसी के लिए 4 पोस्ट थी। तो टोटल वैकेंसीज 2022 में 2022 में 83 पोस्ट के लिए आई थी। और अभी जो नोटिफिकेशन आया है उस नोटिफिकेशन में 57 जो है वैकेंसीज डिक्लेयर की गई है। और यहाँ पर देखिए जनरल कैटेगरीज के लिए 24 पोस्ट है, एससी कैटेगरीज के लिए 9, एसटी के लिए 6, ओबीसी के लिए 11, ईडब्ल्यूएस यानी कि इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए 5 और एमबीसी के लिए 2 पोस्ट है। तो इसका मतलब यह है कि 2023 में जो है वो पोस्ट 57 है, जबकि 2022 की जो पोस्ट है वो 83 है, क्योंकि एग्ज़ाम नहीं हुआ था। तो ये जो वैकेंसीज है ये भी उसमें ऐड होंगी और टोटल मिला के जो पेपर होगा वो होगा आपका 140 पोस्ट के लिए वैकेंसीज है टोटल। तो आपको निराश होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि एक बहुत अच्छा मौका है उन स्टूडेंट्स के लिए जो काफ़ी लंबे समय से प्रिपरेशन कर रहे हैं judiciary एग्जाम्स के लिए और जिनका टारगेट है कि वो एक RJS बने, तो यहाँ पर आपके पास में एक बहुत अच्छा मौका है। आप जो है 140 पोस्ट के लिए इसको इसको मानिए, इस वैकेंसीज को 140 पोस्ट के लिए मानिए और इसके लिए बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करें, अपने notes वगैरह को अच्छे से बना के और अपनी अच्छे से प्रिपरेशन करें। आप लोग जो आपके मेजर माइनर एक्ट है उनके ऊपर आप अच्छे से फोकस करें, लैंग्वेजेस को अच्छे से करें और जो इसका सिलेबस है, सिलेबस वही पुराना है, उस सिलेबस को अच्छे तरीके से आप समझ के करें। तो मैं शुभकामनाएं देना चाहूँगा, wish you all the best उन सभी कैंडिडेट्स के लिए और जो प्रिपरेशन कर रहे हैं। 140 पोस्ट है, दोबारा सुने, और यहाँ पर देखिए निराश होने की आवश्यकता नहीं है, तो प्लीज़ अपने आप को मोटिवेट करके और लग जाइए तैयारी में, क्योंकि मौका आ चुका है, महासमर है, कूद जाइए और अपने लक्ष्य को बना के रखिए 140 पोस्ट के लिए।